केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रसोई गैस मूल्य निर्धारण के संशोधित दिशा निर्देशों को दी स्वीकृति। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा, इससे रसोई गैस के मूल्यों में आ सकेगी स्थिरता। विश्व स्वास्थ्य दिवस पर आज देश भर में कई जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन। प्रधानमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री ने ट्वीट कर इस क्षेत्र से जुड़े लोगों के कामों को किया प्रोत्साहित। चंडीगढ़ में तीन दिवसीय राइजिंग हरियाणा एक्सपो का शुभारंभ। कृषि मंत्री जेपी दलाल ने किया मिलेट्स किसानों व एनजीओ को एक छत के नीचे आने का आह्वान। और संस्कृति मंत्रालय द्वारा श्री रामचंद्र मिशन हार्टफुलनेस संस्थान के माध्यम से पंचकुला में योग महोत्सव का किया किया गया आयोजन। नमस्कार, मैं भानुप्रिया। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रसोई गैस के दिशा निर्देशों में संशोधन को स्वीकृति दे दी है। मंत्रिमंडल की बैठक के बाद सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने संवाददाताओं को बताया कि भारत के कच्चे तेल के आयात में प्राकृतिक गैस की कीमतों का योगदान प्रत्येक महीने औसतन 10 प्रतिशत है। अनुराग ठाकुर ने कहा कि मंत्रिमंडल के फैसले से कीमतों को स्थिर बनाया जा सकेगा और प्रतिकूल बाजार स्थिति से उत्पादकों की पर्याप्त सुरक्षा हो सकेगी। इससे उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन उपलब्ध होगा। मंत्रिमंडल ने भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 को भी मंजूरी दी। इसका उद्देश्य अंतरिक्ष विभाग की भूमिका बढ़ाना और इसरो के अभियानों की गतिविधियों को प्रोत्साहन देना है।
अब इंटरनेशनल हब गैस के प्राइस के जगह जो उसमें बदलाव किया, उसकी जगह अब इंपोर्टेड क्रूड के साथ लिंक कर दिया गया है। और डोमेस्टिक राइस गैस का प्राइस यानी कि डोमेस्टिक गैस का दाम अब इंडियन क्रूड बास्टिक बा, बास्केट के अंतर्राष्ट्रीय प्राइस का 10 प्रतिशत होगा। मान लीजिए अगर पचासी परसेंट दाम है क्रूड का तो उसका 10 परसेंट साढ़े आठ डॉलर होगा। गैस का जो गैस प्राइस का है, एक फ्लोर और सीलिंग ये दोनों ही तय होंगी। फ्लोर को चार डॉलर रखा गया है और सीलिंग को साढ़े छह डॉलर रखा गया है। इससे उपभोक्ता भी बचे रहेंगे और हमारी इंडस्ट्री भी बची रहेगी।
केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि नई नीति में अनुसंधान, शिक्षा जगत, स्टार्टअप और उद्योग की भागीदारी को बढ़ावा मिलेगा। उन्होंने बताया कि महाराष्ट्र में अति आधुनिक खगोलशाला स्थापित की जाएगी। इसमें 2600 करोड़ रुपए की लागत आएगी।
इसरो में ही लगभग डेढ़ सौ तक स्टार्टअप्स की संख्या पहुँच गई है। और आपने स्वयं देखा होगा टेलीविजन पर भी कि बहुत सारे हमारे पास प्राइवेट ग्रुप्स आ गए हैं, rocket launcher startup, Skyroot group, Orbit Vikram one, इस तरह से अग्निकुल, स्काई रूट का आपने देखा भी है। इसके अतिरिक्त दो और निर्णय लिए गए साथ ही साथ 2019 में, फिर 20 में, किस प्रकार इसको सुविधाजनक बनाया जा सके, इसमें सरलता लाई जा सके फॉर पब्लिक प्राइवेट पार्टिसिपेशन, तो एक सिंगल विंडो की व्यवस्था हुई, जिसे कहा गया इन स्पेस, यानी Indian National Space Promotion and Authorisation Centre.
लोगों में स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाता है। इस दिन स्वास्थ्य से जुड़े कई कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं ताकि लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो सकें। हर साल विश्व स्वास्थ्य दिवस एक थीम के साथ मनाया जाता है। इस साल ये दिवस हेल्थ फॉर ऑल थीम के साथ मनाया जा रहा है। इस मौके पर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से विजय चौक से निर्माण भवन तक वॉकथॉन का आयोजन किया गया। इस वॉकथॉन का नेतृत्व केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने किया। विश्व स्वास्थ्य दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि विश्व स्वास्थ्य दिवस पर हम उन सभी के प्रति आभार व्यक्त करते हैं जो हमारे प्लेनेट को स्वस्थ बनाने के लिए काम करते हैं।
वर्ल्ड हेल्थ डे के अवसर पर देश और विश्व के नागरिकों के स्वास्थ्य के लिए मैं शुभकामना व्यक्त करता हूँ। स्वस्थ भारत समृद्ध भारत नारे के साथ देश का हेल्थ सेक्टर बदल रहा है। विश्व का हेल्थ सेक्टर बदलने में हिंदुस्तान अपना दायित्व अदा कर रहा है। वसुधैव कुटुंबकम की धारणा हमारी विरासत है। मोदी जी के नेतृत्व में हिंदुस्तान देश हेल्थ सेक्टर में विश्व के लिए अपना दायित्व अदा कर रहा है।
वहीं स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने ये भी ट्वीट कर लिखा कि विश्व स्वास्थ्य दिवस पर हम एक स्वस्थ भारत के निर्माण के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को दोहराते हैं। हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने आज चंडीगढ़ के किसान भवन में राइजिंग हरियाणा एक्सपो का शुभारंभ किया। एक्सपो से किसानों के लिए खेतीबाड़ी अत्याधुनिक तकनीकों पर तीन दिन तक मंथन होगा। इस मौके पर कृषि मंत्री ने आह्वान किया कि सभी मिलेट्स के किसान व एनजीओ एक छत के नीचे आएँ ताकि सरकार उन्हें हर संभव सहायता दे पाए।
खासकर हमारे प्रधानमंत्री जी का मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर, खासकर यूनाइटेड नेशंस में 2023 को मोटा अनाज के रूप में साल मनाने का आह्वान किया, वो प्रस्ताव पास भी हुआ। इससे हमारे हरियाणा के, दक्षिण इंडिया के, भारत के किसानों को बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि ये जो श्री अनाज है ज़्यादातर हमारे देश में पैदा होता है। इसकी गुणवत्ता, इसके गुण दुनिया के अंदर बताए जा रहे हैं और जी ट्वेंटी के हमारे जो मेहमान आ रहे हैं विदेशों से, उनको भी इसके बनाए हुए प्रोडक्ट हम दे रहे हैं। और इस तरह के जो हमारे छोटे छोटे एन जी ओ हैं, मिलेट से प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, मैं इनको धन्यवाद देता हूँ। इसी तरह से शुरुआत करके कोई भी काम होता है, जो बड़े से बड़े उद्यमी बने हैं, कहीं न कहीं से उन्होंने शुरुआत की है। मैं इनको भविष्य के लिए शुभकामनाएं देता हूँ।
एक्सपो में सक्रिय योगदान दे रहे खेती विरासत मिशन के कार्यकारी निदेशक उमेंद्र दत्त ने बताया कि मिलेट्स उत्पादन एवं इसके मूल्यवर्धन के लिए अभियांत्रिकी योगदान पर एक राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया जा रहा है। रविवार को खेती विरासत मिशन की ओर से मिलेट्स कुकिंग कंपटीशन करवाया जाएगा। इस तीन दिवसीय एग्जीबिशन में मिलेट्स हैंडीक्राफ्ट, ऑर्गेनिक फार्मिंग से जुड़े अनेक लोग भाग ले रहे हैं। हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने कल चंडीगढ़ में Haryana state narcotics control bureau की बैठक की अध्यक्षता की। प्रदेश में नशे की समस्या को जड़ से खत्म करने के लिए अथक प्रयास किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के निर्देशानुसार ड्रग तस्करी में शामिल आरोपियों की संपत्ति को अटैच किया जा रहा है। अब तक इकतालीस आरोपियों की सैंतीस करोड़ उनतीस लाख रुपए की संपत्ति को अटैच किया जा चुका है। मुख्य सचिव ने निर्देश दिए कि नशे पर अंकुश लगाने के लिए युवाओं को जागरूक करने के लिए चलाए जा रहे धाकड़ कार्यक्रम को भी व्यापक स्तर पर संचालित किया जाए और इसमें तेजी लाई जाए। शिक्षण संस्थानों में धाकड़ टीमों को भी का भी गठन किया जाए जो विद्यार्थियों को मादक पदार्थों के घातक परिणामों के प्रति जागरूक करेगी। मुख्य सचिव ने निर्देश देते हुए कहा कि जिला उपायुक्त जिला स्तरीय कमेटी की मासिक बैठक कर समीक्षा करें। साथ ही इन बैठकों की जानकारी और निर्णयों को Haryana state narcotics control bureau के पोर्टल पर अपडेट करना सुनिश्चित करें। केंद्रीय ऊर्जा एवं भारी उद्योग राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने आज पलवल लघु सचिवालय के सभागार में जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति की बैठक की अध्यक्षता की। इस दौरान उन्होंने जिले में कराए जा रहे विकास कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने बताया कि विकास कार्यों को गति प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं। केंद्र सरकार व मुख्यमंत्री की घोषणा के अनुसार विकास कार्यों को पारदर्शितापूर्ण तरीके से समयबद्ध रूप से पूरा किया जाएगा ताकि सरकार की जन कल्याणकारी नीतियों का लाभ आमजन को मिल सके।
इसमें कुछ काम है जिनकी गति धीमी है, उनको तेज करने के लिए कहा गया है। कुछ कोरोना के कारण भी कुछ कामों में देरी हुई है, क्योंकि दो साल कोरोना के कारण पिछले पाँच साल में खराब हुए, उसके कारण भी कुछ गति कम हुई थी, लेकिन हमको पूरा विश्वास है, हमारे अधिकारी भी यहाँ योग्य हैं, सब काम करने वाले हैं, और जो सुस्त है उनको तेज किया जाएगा और काम जल्दी से पूरे हों, चाहे वो सीएम अनाउंसमेंट के हैं, चाहे केंद्र सरकार के हैं, चाहे प्रदेश सरकार के हैं, उन सबको तेजी करने के लिए आज कहा गया। केंद्र की सरकार की योजनाएं हैं और जो प्रदेश मुख्यमंत्री जी की जो जन कल्याण की योजनाएं हैं और जो विकास के काम हैं, उनमें तेजी से किए जाएं, समय पे पूरा किया जाए, उनमें ट्रांसपेरेंसी भी रहनी चाहिए, उनकी गति भी रहनी चाहिए।
सिरसा जिले के मछली पालक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ट्वीट कर हौसला अफजाई करने से काफी प्रोत्साहित हैं। जिले में मछली पालन का दायरा और बढ़ाने के लिए विभाग कई योजनाएं चला रहा है। जिला मत्स्य अधिकारी जगदीश चंद्र ने बताया कि सरकार ने आगामी वित्त वर्ष में जिले में तीन सौ बतालीस मत्स्य यूनिट स्थापित करने का लक्ष्य रखा है, जिसकी लागत करीब छियालीस सौ चौरानवे करोड़ रुपए होगी। उन्होंने बताया कि वित्त वर्ष 2023-24 में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत 300 यूनिट में झींगा पालन प्रस्तावित किया है। अभी तक 1200 एकड़ में ये व्यवसाय चल रहा है, इससे 800 एकड़ और बढ़ाया जाएगा। साथ ही 300 और किसान उनके साथ जुड़ेंगे।
पूरे हरियाणा प्रदेश के जितने भी किसान से मत्स्य पालन से जुड़े हुए, उनमें से सिरसा के किसानों को उन्होंने एक बधाई का पात्र समझते हुए बधाई स्वरूप जो उन्होंने अपना ट्वीट संदेश दिया था कि मत्स्य प्रधानमंत्री मत्स्य पालन संपदा योजना के लाभ उठाते हुए उन किसानों ने एक अच्छा कार्य किया। तो निसंदेह माननीय प्रधानमंत्री महोदय के तक ये बात पहुंची आप लोगों के माध्यम से। तो मैं सभी किसान भाइयों का भी इस चीज़ के लिए बधाई के पात्र हैं कि उनके अथक प्रयास और उनके बहुत अच्छी कार्य करने की जो शैली थी उसके माध्यम से उस स्तर तक बहुत ऊंचाइयों को उन्होंने छुआ है। अभी तक गत वर्ष लगभग 1200 एकड़ हम कवर कर चुके थे और 800 एकड़ के आसपास और किया जाएगा। हमारे माननीय मंत्री महोदय जी जे पी दलाल जी का ये एक सब वो है, बड़ा आह्वान है हमारी तरफ से।
झींगा मछली पालकों ने कहा कि प्रधानमंत्री द्वारा उनके लिए ट्वीट करना ही बहुत बड़ी बात है। मछली पालक अच्छा मुनाफा ले रहे हैं। प्रधानमंत्री द्वारा चलाई योजनाएं किसानों के लिए वरदान बनी और सिरसा के किसानों को आगे लेकर आई। झींगा फार्मिंग में जुड़े ज्यादातर लोग युवा हैं।
ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਟਵੀਟ ਕਰਨਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਖਾਤਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਔਰ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇੱਕ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਹਾਇਕ ਧੰਦਾ ਅਪਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਫਾਰਮਿੰਗ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਾਨਨੀय ਸ਼੍ਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀ ਵੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹੈ 2024 ਤੱਕ ਆਏ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰਨ ਦਾ ਸੁਪਨਾ।
ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਿਰਸਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬੋਲਿਆ ਜੀ ਆਪਣੇ ਸਿਰਸਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਨੂੰ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਸਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰਸਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲਿਆ ਜੀ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਮੱਲਾ ਆਮਦਨ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, 2024 ਚ ਆਮਦਨ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਅਗਰ ਮੱਛੀ ਪਾਲਣ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਆਮਦਨ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ ਜੀ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर महीने मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से करोड़ों लोगों के साथ अपने विचार साझा करते हैं और ये सिलसिला अप्रैल में सौवीं कड़ी के साथ आगे भी जारी रहेगा। इस विशेष मौके पर मन की बात कार्यक्रम से प्रधानमंत्री के चुनिंदा संबोधनों को फिर से प्रस्तुत किया जा रहा है। इस विशेष कार्यक्रम की कड़ी में हम आपको दिखा रहे हैं मन की बात का विशेष अंश। संस्कृत भाषा से बढ़कर है हमारी संस्कृति और परंपरा। सब संस्कृत में ही नहीं, सनातन धर्म के सभी प्राचीन ग्रंथ संस्कृत में लिखे गए हैं। यहाँ तक देवताओं का नवाचार भी संस्कृत मंत्रोच्चारण से ही होता है। महायान शाखा के ग्रंथ, बौद्ध ग्रंथ और जैन धर्म के कई अहम ग्रंथ भी संस्कृत में ही लिखे गए हैं। पीएम मोदी ने 26 अगस्त 2018 को प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में संस्कृति भाषा को ज्ञान का खजाना बताया था।
हम सभी भारतीय इस बात पर भी गर्व करते हैं कि वेद काल से वर्तमान तक संस्कृत भाषा ने भी ज्ञान के प्रचार प्रसार में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। जीवन के हर क्षेत्र से जुड़ा ज्ञान का भंडार संस्कृत भाषा और उसके साहित्य में है, चाहे वह विज्ञान हो या तंत्र ज्ञान हो, कृषि हो या स्वास्थ्य हो, एस्ट्रोनॉमी हो या आर्किटेक्चर हो, गणित हो या मैनेजमेंट हो, अर्थशास्त्र की बात हो या पर्यावरण की हो। कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की चुनौतियों से निपटने के मंत्र हमारे वेदों में विस्तार से उल्लेख है।
आज गुड फ्राइडे है, इसे ब्लैक फ्राइडे और होली फ्राइडे भी कहा जाता है। सुबह से ही गिरजाघरों में प्रार्थनाएं शुरू हो गई। ईसाई धार्मिक मान्यताओं के अनुसार आज के दिन प्रभु ईसा मसीह ने अपने प्राण त्याग दिए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुड फ्राइडे के अवसर पर ट्वीट करते हुए कहा कि प्रभु मसीह ने दर्द और पीड़ा का सामना किया, लेकिन कभी करुणा के पथ से विचलित नहीं हुए। उधर विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने गुड फ्राइडे पर ट्वीट करते हुए कहा कि इस दिन प्रभु ईसा मसीह की सेवा और बलिदान को याद करें। करुणा का संदेश हमारे समाज को प्रेरणा देता रहे।
आजादी के अमृत महोत्सव के तहत संस्कृति मंत्रालय द्वारा श्री रामचंद्र मिशन हार्टफुलनेस संस्थान के माध्यम से पंचकुला में योग महोत्सव का आयोजन किया गया। इंद्रधनुष ऑडिटोरियम और भारत तिब्बत सीमा के बुनियादी प्रशिक्षण केंद्र में वैश्विक गाइड्स कमलेश डी पटेल यानी दाजी द्वारा हर दिल ध्यान हर दिन ध्यान थीम पर दो दिवसीय ध्यान सत्र का आयोजन किया जा रहा है। सत्र के दौरान दाजी ने सुखी जीवन के लिए कई मंत्र साझा किए और विभिन्न मानसिक समस्याओं को रोकने के लिए सभी को सुबह शाम ध्यान करने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने मानसिक, शारीरिक और भावनात्मक कल्याण के लिए योग और ध्यान के पारंपरिक तरीकों के महत्व पर जोर दिया। इस दौरान डॉक्टर जयदीप आर्य ने रोजमर्रा की जिंदगी में योग के महत्व के बारे में अपने विचार साझा किए। उन्होंने कहा कि हर आयु वर्ग के लोगों को फिट और खुश रहने के लिए योग के मार्ग पर चलना चाहिए। इस दौरान आईटीबीपी के आईजी ईश्वर सिंह दुहन, डीआईजी अश्वनी डोगरा, हरियाणा योग आयोग के रजिस्ट्रार डॉक्टर पवन गुप्ता सहित अनेक गणमान्य उपस्थित थे। और अब खबरें फटाफट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल हैदराबाद में ग्यारह सौ तीन सौ पचपन करोड़ रुपए की परियोजनाओं का करेंगे शिलान्यास। वंदे भारत एक्सप्रेस को दिखाएंगे झंडी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में गज उत्सव का उद्घाटन किया। उच्च न्यायालय के प्लेटिनम जुबली समारोह में भी करेंगी शिरकत। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 6050 नए मामले दर्ज किए गए। दैनिक संक्रमण दर तीन दशमलव तीन नौ प्रतिशत पर पहुंची। और Khelo India centre of excellence में चयन के लिए गुरुग्राम में शनिवार को होंगे बॉक्सिंग के ट्रायल। नई प्रतिभाओं के लिए पंचकुला में बनाया गया है सेंटर। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।